तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूँ Minecraft में और आज के इस धमाकेदार वीडियो में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए 1.18 में, जी हाँ 1.18 में एक ऐसा ग्लिच लेके आया हूँ जो आप अपने Minecraft में यूज़ कर सकते हो। जी हाँ, आप अपने Minecraft के वर्ल्ड में इसका यूज़ कर सकते हो और ढेर सारे, जी हाँ ढेर सारे आप लोग अपने लिए डायमंड्स कलेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। इसके लिए सबसे पहले आपको ये वन ब्लॉक, टू ब्लॉक, यहाँ पे इस तरह से आपको ब्लॉक लगाने, ब्लॉक रखिए। यहाँ पे रेस्ट डस्ट आपको डालना है इसके ऊपर, उसके ऊपर आपको इस तरह से ऑब्जर्वर लगाने। सॉरी दोस्तों, इसका मुंह जो है नीचे होना चाहिए, तो आपको इस तरह से इसके ऊपर ऑब्जर्वर लगाने हैं। आप लोग देख सकते हो। इस तरह से लगने के बाद यहाँ पे आपको इस तरफ लाइटिंग करनी है, यहाँ पे भी आपको रेज टॉर्च लगाना है। कुछ इस तरह से बनेगा। आपको मैं बता दूं, इनका मुंह जो है रेडस्टोन की तरफ होना चाहिए। उसके बाद आपको पीछे एक लीवर लगा देना है। यहाँ पे आपको इस तरह से बना लेना है। बनाने के बाद यहाँ पे एक पिस्टन लगा दीजिए, उसके ऊपर आपको एक ब्लॉक लगा देना है। उस ब्लॉक के ऊपर भी आपको एक स्लाइम पिस्टन, यहाँ पे एक पिस्टन, यहाँ पे एक पिस्टन, इसके बीच में एक ब्लॉक आपको इस तरह का बना लेना है। तो आप इस तरह से बना लीजिए। इनका एरो ऊपर होना चाहिए, आप लोग देख सकते हो। कोई भी गलती बिल्कुल भी मत करना। तो आपको इस तरह का पूरा इसे कंप्लीट करना है। कंप्लीट होने के बाद यहाँ का जो मेन काम है वो हमें करना है। अब वो क्या काम है वो मैं बता दूँ आपको। सबसे पहले आपको इसके यहाँ पे ब्लॉक लगाना है, ऊपर आपको जाना है यहाँ पे और यहाँ पे ब्लॉक रखना है, यहाँ पे पिस्टन आपको लगाना है इस तरह से। तो आपको इस तरह से बनाना है। यहाँ पे एक स्लाइम लगाना है इस तरह से। ये मशीन कुछ इस तरह से बन जाएगी। आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है बस। उसके बाद यहाँ पे आपको एक चेस रखनी है, इसके ऊपर आपको हॉपर लगाना है। तो आप इसके ऊपर जो है इस तरह से हॉपर लगाइए, यहाँ पे एक हॉपर लगाइए, तीन हॉपर आपको इस तरह से कनेक्शन करने, कुछ इस तरह से ये बन जाएगा। बनने के बाद अब जो मेन काम है वो हमें करना है। तो सबसे पहले तो आपको जो है यहाँ से यहाँ से ये लीवर जो है इसे ऑफ़ कर दीजिएगा, क्योंकि अगर आप इसे ऑफ़ करोगे तो ये कुछ इस तरह से काम करेगा। आप लोग देख सकते हो एक तरफ के ये जो ब्लॉक है इस तरह आ जाएंगे। आने के बाद यहाँ पे एक स्लाइम पिस्टन आपको लेना है, उसे आपको यहाँ पे कनेक्ट करना है। ये ऑन हो जाएगा, आप लोग देख सकते हो इस तरह से। यहाँ पे अब आपको दो डायमंड के डिप्स स्लेट के जो ब्लॉक होते हैं उन्हें आपको यहाँ पे लगाना है। इस तरह से आप लगा दीजिएगा।
लगाने के बाद इस तरह से बन जाएगा, आप लोग देख सकते हो। अब ऊपर आपको आना है, यहाँ पे भी एक पिस्टन आपको इस तरह से लगाना है जिसका साइज जो है इस तरफ होना चाहिए। तो ये कुछ इस तरह से बन जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे रेज स्टोन रेज ब्लॉक लेना है, उसे आपको यहाँ पे लगाना है इस तरह से। तो इस तरह से बन जाएगा। यहाँ पे आप लोग चेस्ट ओपन करोगे तो इसके अंदर कुछ भी नहीं है, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे ये सारे पिस्टन एक्टिव रहेंगे, चारों पिस्टन इस तरह से एक्टिव रहेंगे। उसके बाद ये वाली चेस्ट के अंदर अभी हमारे पास कुछ भी नहीं है। अब हम पीछे चलेंगे और डायरेक्ट उस लीवर को एक्टिव करेंगे। तो पीछे चलते हैं और लीवर को एक्टिव करते हैं। जैसे ही आप पीछे जाकर ये लीवर एक्टिव करोगे आपकी मशीन इस तरह से वर्क करेगी और यहाँ पे आपके हंड्रेड परसेंट जो है आपके जो डायमंड है वो यहाँ पे आपको मिलना शुरू हो जाएंगे। आप लोग इस टेक्निक की मदद से अनलिमिटेड डायमंड जो है डुप्लीकेट कर सकते हो। तो यहाँ पे चेस्ट अगर ओपन करोगे तो आप लोग देख सकते हो एक स्टैक कंप्लीट हो चुका है और धीरे धीरे दूसरा स्टैक भी कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो इस तरह से आपको यहाँ पे डायमंड मिलेंगे। यहाँ पे देख सकते हो मैं चेस्ट खाली करता हूँ, दोबारा से मुझे मिलना शुरू हो गए। तो आप लोग देख सकते हो इस तरह से आपको जो है अनलिमिटेड डायमंड इस के अंदर आपको मिलते जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।